हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋतब्रत। तो आज हम लोग बात करेंगे Maruti Suzuki XL6 Alpha variant के बारे में। ये बहुत ही एक सही कार हो सकता है, टॉप एंड मॉडल है, भर के फीचर्स है, काफ़ी प्रैक्टिकल कहा जाता है। सिक्स सीटर कार है, कैप्टन सीट्स मिलता है, ऐसा कहा जाता है कि लॉन्ग जर्नीज के अंदर काफ़ी कंफर्टेबल है। तो प्रैक्टिकली चेक करेंगे कि कैसा स्पेस आपको मिलेगा आपके फैमिली के लिए या फिर आपके बजट के हिसाब से ये बेस्ट कार होता है कि नहीं। On road price बताऊंगा और इंटीरियर एक्सटीरियर कैसा है, प्रीमियम है कहा जाता है, तो वो सारा चीज़ यहाँ पे चेक करूंगा। फेस्टिवल सीजन है, काफ़ी सारा ऑफर्स है, तो आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। बाकी special thanks to Maruti Suzuki NEXA Bongaigaon को ये वीडियो हमें शूट करने देने के लिए। इनका कंटैक्ट डिटेल्स ना डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं दे दूंगा, तो ऑब्वियसली आप इनको कॉल करके जो भी आपको जाना है वो चीज़ जान सकते हो। बहुत ही सही डीलरशिप है, खास करके जो सेल्स पर्सन है बहुत सही है, तो ऑब्वियसली आप लोग कॉल कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे ना आप जो कार का फ्रंट लुक है वो यहाँ पे देख ही सकते हो। आपको दोनों ही जो यहाँ पे स्मार्ट कीज देखने में मिल जाता है। सिंपल है, छोटा है, कॉम्पैक्ट है, पॉकेट में रखोगे तो बहुत सही है। लॉक एंड अनलॉक बटन के साथ आता है। मुझे सही सही लगता है, मतलब ज़्यादा भर के फीचर्स नहीं है, मतलब जो काम का है वही मिलता है। बाकी आप जो इसका फ्रंट लुक है वो देख सकते हो। मुझे ना सबसे पहले इसका जो हेडलैम्प यूनिट है वो बहुत सही लगता है। आपको जो प्रॉपर एक एलईडी सेटअप मिलता है, डीआरएल बहुत सही जलता है। अभी ना बैटरी कार का खुला हुआ है तो उस वजह से मैं शो नहीं कर रहा। बाकी फॉग फॉग लैम्प भी आपको जो है एलईडी के अंदर ही देखने में मिल जाता है। एंड हाँ, काफ़ी सही लुक के अंदर आता है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको जो है वन एटी एम एम का यहाँ पे देखने में मिल जाता है। तो कैसे भी रोड्स में आप चला लो, ज़्यादा टच होने का चांसेस नहीं है। ये एक एमपीवी है, उस हिसाब से भी कार बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। बीच में जो क्रोम का पट्टी या फिर लाइनिंग जो भी कह लो आप, बहुत प्यारा लगा मुझे पर्सनली। और यही ना काफ़ी लुक ऐसे एनहेंस करता है। और बीच में आप देख सकते हो जो डिज़ाइन वाइज है, ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी सही है, मैं आपको बता चुका हूँ। और डुअल कलर बम्पर मिलता है। और नीचे जो स्कर्ट प्लेट है ना वो मुझे काफ़ी यहाँ पे आ, सही लगा। क्लैडिंग का हो, स्कर्ट प्लेट का हो, जो भी कह लो, मुझे पर्सनली सही लगा, वही मैं आपको प्रैक्टिकली बता रहा हूँ। एक चीज़ कहूँगा, ये कार अगर आप सामने से देखते हो ना तो कुछ अलग ही लगता है। और खास करके ये व्हाइट कलर के अंदर ये जो ब्लैक क्लैडिंग और बॉडी किट और एलॉय सब बहुत प्यारा लग रहा है। एलॉयज़ की बात करते हैं तो आप लुक्स तो यहाँ पे देख ही सकते हो, ब्लैक कलर के अंदर स्पोर्टी में मिलता है। आपको जो one eighty five sixty five R fifteen tyres मिलता है। मेरे हिसाब से ना अगर वन नाइन्टी फाइव टायर चौड़ा होता थोड़ा सा तो ज़्यादा सही लगता है, ये मेरा एक्सपेक्टेशन रहेगा यहाँ पे। बाकी आप डिज़ाइन वाइज देख सकते हो, पियानो ब्लैक फिनिश के अंदर जो ओ आर वी है वो मिलता है। इनको जो है इलेक्ट्रिकली एडजस्ट फोल्ड सारा चीज़ें कर सकते हैं। मतलब आपको पता ही है मारुति जो है ये सारा फीचर्स प्रैक्टिकली जो फीचर्स है वो यहाँ पे दे ही देता है। एंड हाँ, आप जो है यहाँ पे रूफ रेल्स देख सकते हो, सिल्वर फिनिश के अंदर मिलता है, तो ऑब्वियसली सही लगता है देखने के अंदर। रूफ आप देख सकते हो। आपको जो है शार्क फैन एंटेना नहीं मिलता है, ये भी थोड़ा सा एक मिसिंग मैं डेफिनेटली कहूँगा। टॉप एंड मॉडल है उस हिसाब से। क्रोम डोर हैंडल्स मिलता है, साथ में आपको जो है फ्रंट दोनों ही डोर के अंदर कीलेस एंट्री या फिर रिक्वेस्ट सेंसर जो भी आप कह लो वो यहाँ पे देखने में मिल जाता है।
45 लीटर का आपको जो है फ्यूल टैंक मिल जाता है, मतलब लॉन्ग जर्नीज के अंदर ज़्यादा आपको रुकने की ज़रूरत नहीं है, बड़ा सा टैंक है। और ये जो बॉडी किट या फिर क्लैडिंग जो भी आप कहते हो ब्लैक कलर के अंदर मिलता है ना, वाइट कलर के अंदर कार के अंदर बहुत ज़्यादा ये मुझे अट्रैक्टिव और मतलब ऐसे प्रॉपरली एक बड़ा बड़ा कार का फील दे रहा है। रेयर प्रोफाइल आप देख सकते हो। अच्छा, रेयर प्रोफाइल में ना मुझे जो सबसे बेस्ट चीज़ लगा यहाँ पे जो टेल लैंप है, जो कि आपको प्रॉपर एलईडी सेटअप के अंदर मिलता है, बड़ा सा टेल लैंप देखने में अच्छा लगता है बेसिकली, काफ़ी ना ऐसे अट्रैक्टिव सा एक लुक दे ही देता है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो जो यहाँ पे रूफ है, आपको पहले ही बता चुका हूँ कि प्लेन रूफ मिलता है। यहाँ पे हाई स्टॉप ब्रेक लैम्प देखने में मिल जाता है, डिफॉगर आप देख सकते हो, एंड ऑब्वियसली वाइपर तो मिलेगा ही, ये चीज़ कॉमन है। ये जो पियानो ब्लैक फिनिश है ना, ये भी काफ़ी सही है, मतलब व्हाइट एंड ब्लैक का कॉम्बो काफ़ी सही लग रहा है और काफ़ी ऐसे अप मार्केट कार का एक लुक तो देता ही है। बूट यहाँ पे एक बार चेक करते हैं तो यहाँ पे आप बूट देख सकते हो। ऑब्वियसली इस साइज़ के कार के हिसाब से आपको पता ही है कुछ ऐसा ही बूट मिलता है। और हाँ, तो सीट्स आप ऑब्वियसली काफ़ी स्मूथली फोल्ड कर सकते हो, कोई ज़्यादा यहाँ पे टेंशन वाली बात नहीं है। आपको जो है ना यहाँ पे 209 लीटर का बूट मिलता है और बहुत ही इसको जो है आप एडजस्ट भी कर सकते हो, जो बूट स्पेस है इसको थोड़ा सा आप नीचे करके थोड़ा बहुत बूट स्पेस बढ़ा सकते हो, बट लोडिंग लिफ्ट नहीं है, मतलब अगर आप ऊपर रखते हो तो वो चीज़ मुझे काफ़ी ऐसे प्रैक्टिकली सही लगा। आ, तो हाँ, पीछे से भी आप देख ही सकते हो, क्लैडिंग आपको पीछे भी मतलब स्कर्ट प्लेट क्लैडिंग जो भी कह लो वो आपको मिलता है। तो ऑब्वियसली फ्रंट और रियर लुक के अंदर ये चीज़ मुझे काफ़ी ऐसे सही सा लुक एक दिया, उस वजह से मैं आपको पर्सनली ये चीज़ बताऊंगा। बाकी कार ना देखने में काफ़ी लंबा सा फील आपको डेफिनेटली कराएगा और है भी। बाकी आप डोर्स देख सकते हो, डोर हैंडल बेसिकली इंटीरियर का एक लुक, मतलब जब भी आप पहली बार देखोगे तो कुछ एक ऐसा आपको प्रोफाइल लगेगा, काफ़ी लंबा लगता है कार, वो बेसिकली डिज़ाइन की वजह से और मतलब प्रैक्टिकल ऑब्वियसली चेक करेंगे हम लोग पीछे। आप डोर्स का इंटीरियर डिज़ाइन देख सकते हो, ब्लैक कलर के एक वुडन फिनिश के साथ ऊपर सिल्वर फिनिश दिया गया है, क्रोम डोर हैंडल्स मिलता है, आप मिरर्स को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। एंड हाँ, पावर विंडो का स्विचेस, लॉक अनलॉक, ये सारा चीज़ें आपको ड्राइवर साइड में जैसे मिलता है वैसा ही है। एंड हाँ, कुछ एक ऐसा ही आपको फिनिशिंग मिलता है। आर्मरेस्ट के अंदर ना आपको लेदर मिलता है, तो ये चीज़ मैं एक एड ऑन डेफिनेटली करूँगा। एंड हाँ, सीट हाइट आप एडजस्ट कर सकते हो मैनुअली, तो ऑब्वियसली आपके घर में अगर अलग हाइट का आ, मतलब ड्राइवर्स है, चलाने वाले लोग हैं, तो उनके लिए बहुत सही रहता है। बाकी एक बार एंटर करते हैं तो कुछ एक ऐसा आपको जो है लुक यहाँ पे देखने में मिल जाएगा। तो कुछ ऐसा मतलब ऑल ब्लैक कलर के अंदर मिलता है, स्पोर्टी फिनिशिंग एक देने का ट्राई है और लगता भी है, और ये ना मेंटेन करने में भी सही रहता है कहीं ना कहीं। अच्छा, एंड सनवाइजर्स के अंदर आपको जो है मिरर्स देखने में मिल जाते हैं, ये मुझे अच्छा लगा। ड्राइवर साइड में भी मिरर है एंड को पैसेंजर साइड में भी आपको जो है पे मिरर मिलता है, लाइट्स भी मिलता है, तो ये चीज़ ऑब्वियसली एक सही है। बाकी आप कैबिन लैम्प देख सकते हो, सनग्लास होल्डर मिल जाता है, तो ये मुझे काफ़ी नेक्स्ट अच्छा वाला चीज़ लगता है। IRVM के अंदर आपको जो है मैनुअली ही एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी एसी वेंट का जो डिज़ाइन है वो मुझे काफ़ी ऐसे सही लगा, मतलब अच्छा लगा देखने के अंदर। यहाँ पे MID आप कुछ एक ऐसा देखने में मिल जाता है। ये ना काफ़ी सिंपल और बहुत सारे इन्फॉर्मेशन वाला है, आपको पता ही है। एंड स्टीयरिंग आपको जो है लेदर रैप के अंदर मिलता है। लेफ्ट में आपको जो है ऑडियो रिलेटेड कंट्रोल्स मिलता है, राइट के अंदर क्रूज का कंट्रोल आप मतलब सेट कर सकते हो, क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। काफ़ी सही है, काफ़ी प्रैक्टिकल स्टीयरिंग पकड़ने में भी काफ़ी ऐसे सही लगता है, आपको पता ही है, ये ही यूज़ करता है मारुति। म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो टच रिस्पॉन्स काफ़ी सही लगा। ये वही है आपको जो मतलब डिज़ायर या फिर बलेनो, वही वाला म्यूजिक सिस्टम है और काफ़ी स्मूथ है। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे हर एक फीचर ये सपोर्ट करता है। बेस मुझे पर्सनली इस कार का सही लगा। अच्छा एक चीज़ कहूँगा आपको जो चार स्पीकर एंड दो ट्विटर देखने में मिल जाता है। मेरे हिसाब से आपको कोई भी अपग्रेड की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले काफ़ी सही से काम करता है। हैजर्ड लाइट आपको नीचे देखने में मिल जाता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको जो है देखने में मिल जाता है। और एक चीज़ देखने में ना जो यूनिट है इसी का वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी आप नीचे स्पेस देख सकते हो। गियर नॉब आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। 12 volt power socket and aux USB मिलता है। यहाँ पे ना आप दो कप होल्डर रख सकते हो, मतलब कप रख सकते हो होल्डर के अंदर, और कूल और हॉट कर सकते हैं। हैंड ब्रेक आप देख सकते हो यहाँ पे। आर्मरेस्ट ना मुझे थोड़ा सा यहाँ पे छोटा लगा और इसको आप जो है एडजस्ट कर सकते हैं, बट ये खुलता नहीं है, मतलब नीचे स्पेस नहीं है। एंड यहाँ पे अगर आप देखो सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स है। मैं अब मतलब काफ़ी टाइम से बैठा हुआ हूँ। और लेदर अपहोल्स्ट्री के साथ मिलता है, वाइट स्टिचिंग के साथ, black, all black seat actually काफ़ी अच्छा लगा देखने के अंदर तो बहुत सही है। और लेदर सीट्स ऑब्वियसली प्रीमियम फील आपको देगा ही। एंड हाँ, ग्लो बॉक्स थोड़ा सा छोटा, ये चीज़ मैं फॉर श्योर कहूँगा, मारुति में ये चीज़ कॉमन होता ही है। बाकी एक बार रेयर स्पेस चेक करेंगे। मेरा हाइट ना फाइव फीट एट इंचेस है और फ्रंट सीट मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। दोनों ही फ्रंट सीट एक्चुअली मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। ओके, यहाँ पे आप पीछे वाला जो स्पेस है वो एक बार चेक कर सकते हो, मतलब फर्स्ट इंप्रेशन आप देख सकते हो, वही सेम आपको जो है रेयर डोर के अंदर भी चीज़ें देखने में मिल जाता है। एंड अच्छा फिनिशिंग है, कोई भी यहाँ पे कंप्लेन नहीं रहेगा। प्रैक्टिकल है, ये चीज़ तो कहना पड़ेगा भाई, काफ़ी प्रैक्टिकल है। एंड थर्ड रो एक्सेस के लिए यहाँ से आप सीट को फोल्ड कर सकते हो। तो हाँ, मतलब फोल्ड करके बेसिकली आपको आगे करके एंटर करना है, या फिर आप सेंटर से भी एंटर कर सकते हो। आ, तो दोनों ऑप्शन आपको बेसिकली यहाँ पे देखने में मिल जाता है। आप देख सकते हो जितना आसान हो सके उतना आसानी से मैं आपको समझाने का ट्राई करता हूँ। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे देखना, पीछे भी सेम आपको जो है तीनों सीट आपको जो है लेदर अपहोल्स्ट्री के साथ मिलता है इस वेरिएंट के अंदर। तो काफ़ी देखो फोल्ड तो इजीली हो जाता है, बट हाँ अगर आपको सीट को आगे करना है ना तो फिर आपको थोड़ा सा यहाँ पे यहाँ से मतलब एडजस्ट करना पड़ेगा, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। ओके, जो ये अभी सेकंड रो सीट है ये मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्टेड है। एक बार सबसे पहले ना आप व्यू देखो फ्रंट का, मुझे ये चीज़ काफ़ी सही लगा। मतलब अगर आप लॉन्ग ट्रिप के अंदर जा रहे हो, पीछे बैठ के काफ़ी अच्छा व्यू एंजॉय कर सकते हो। यहाँ पे आपको ब्लोअर्स देखने में मिल जाता है, बेसिकली वेंट्स बेसिकली एसी का। और स्पेस आप देख सकते हो, भाई का ना हाइट फाइव फीट सेवन इंचेस है, तो हेड रूम बहुत सारा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेग रूम आप देख सकते हो ठीक मिलता है मेरे को भी, मतलब मेरे पास भी ठीक ठीक लेग रूम यहाँ पे देखने में मिल जाता है।
बाकी एक बार आर्मरेस्ट आप देख सकते हो, दोनों के लिए सेपरेट आर्मरेस्ट है। और बीच से भी आपने ऐसे एक्सेस कर सकते हो। सीट्स बहुत कंफर्टेबल है, जो सेकंड रो सीट्स है। थर्ड रो सीट्स भी कंफर्टेबल है। स्पेस एक बार चेक करते हैं, भाई का हाइट ना यहाँ पे फाइव फीट सिक्स इंचेस के आसपास या फिर सिक्स इंचेस से थोड़ा सा ज़्यादा ही होगा, सेवन नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो स्पेस, मतलब यहाँ पे बैठ के जा तो सकते हैं, सेकंड रो सीट को थोड़ा सा और यहाँ पे आगे करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो बॉटल मतलब का फोल्डर देखने में मिल जाता है। तो अब थर्ड रो सीट की यहाँ पे बात करें ना, अगर किसी का हाइट मैं कहूँगा फाइव फीट सिक्स इंचेस है तो कंफर्टेबली जा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी आप इन एंड आउट देख सकते हो थर्ड रो सीट के लिए, कोई भी ऐसे ज़्यादा दिक्कत तो मुझे नहीं लगा प्रैक्टिकली। हाँ, अगर कोई बुजुर्ग को पीछे बैठना है तो फिर यहाँ पे ऑब्वियसली इन एंड आउट थोड़ा सा दिक्कत होगा, बाकी कोई भी इजीली चला जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे बात करते हैं इंजन के बारे में, तो इसके अंदर आपको ना सिर्फ पेट्रोल इंजन का ही ऑप्शन मिलता है, मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन के साथ मिलता है। 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर वाला काफी रिफाइंड काफी पॉपुलर वाला पेट्रोल इंजन देखने में मिल जाता है। मारुति जो है इसको K fifteen B smart hybrid करके कहता है। One zero three B H P and one three eight N M का टॉर्क ये निकाल के देता है। माइलेज की बात करें तो 19.01 के एम का माइलेज मारुति कहता है कि मतलब ऐसे निकालेगा, बट काफ़ी लोग ऐसा है जो लोग कहते हैं कि 21, 22 का भी माइलेज इस कार से निकाला हुआ है। देखो मैं पर्सनली नहीं चला इस कार को, पर्टिकुलर इस कार को मैंने सियाज को चला के रखा है। बहुत प्यारा कार है, बहुत प्यारा इंजन है, रिस्पॉन्स भी काफ़ी सही है। बट हाँ, अगर आप लोग कहोगे तो ऑब्वियसली मैं ट्राई करूंगा इसका भी एक dedicated as a buyer review, मतलब आपको कैसा ये इंजन रहने वाला है उसके बारे में वीडियो बनाने का। अच्छा, एक चीज़ मैं फॉर श्योर कहूँगा, मैंने इसको ना स्टार्ट देके चेक करा है, बिल्कुल भी नॉइज़ और वाइब्रेशन बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप एक स्पेशियस कार चाहते हो, थोड़ा सा लंबा एक एमपीवी चाहते हो, लॉन्ग ड्राइव में आपको जाना है, मतलब इस टाइप का कार चाहिए ना, और अगर आपका बजट लिमिटेड है, मतलब इनोवा का बजट नहीं है, तो ये बहुत कंफर्टेबल एक कार आपके लिए फॉर श्योर रहूंगा। ये एज ए बायर मेरा यहाँ पे आपको सजेशन रहेगा। बाकी थैंक यू सो मच ये वीडियो तक देखने के लिए। Bye guys.